omshanti. ईशु दादीजी बेगरी पार्ट के अनुभव सुनाते हैं। चौदह साल योग तपस्या करने के पश्चात दादी जी मम्मा बाबा एवं अन्य दादियों के संग आबू पर्वत पहुंची और Madhuban की पावन भूमि पर अपनी अथक सेवाएं दी। यहाँ आने के बाद एक बहुत बड़ा पेपर बेगरी पार्ट का भी आया। दादी जी ने बताया, मुझे याद आता है हम जब छोटी थी तभी से मैं बाबा के पास ही रही। हम सभी सदा बाबा की याद में खुशी में नाचते रहते थे। इसी बीच में हमारा बेगरी पार्ट आया। बेगरी पार्ट भी इतना कि समझो हमारे विश्व किशोर भाव के पास दस आने भी नहीं होते थे। पहले तो आने ही चलते थे ना। तो हम चार बहनें थी जो बीमार थे। उसने हमको एक गोली दी तो हमने उस एक गोली के चार टुकड़े कर बांट लिए और हम सभी ठीक हो गए। विश्व किशोर को बहुत तरस पड़ता था कि हमारी बहनें अच्छे से रहें। फिर हम कहते थे कि हम तो बहुत खुश हैं। बेगरी पार्ट के समय घर में अनाज आदि नहीं होते थे और वहाँ बारह बजे पोस्ट आती थी ट्रेन से। फिर भोली दादी और मैं बाबा से कहती थी, बाबा आज हम क्या बनाएं? तो बाबा कहते थे, बच्ची पोस्ट आवे फिर हम आपको बताएंगे कि क्या बनाओ। पोस्ट आती थी, उसे खोलते थे तो कोई न कोई गोपिका का चेक जरूर होता था। फिर उस पैसे से कुछ न कुछ मंगाते थे और खुशी में खाते थे। ऐसा कभी नहीं होता था कि हम ये सोचें कि यहाँ कैसे हम रहेंगे या कैसे क्या होगा। हम बाबा के साथ थे ना, तो उसकी खुशी हमको बहुत रहती थी। समझो हमारा पांडव भवन और पीस पार्क कितना दूर है, परंतु हम बच्चे बाबा के साथ पहाड़ियों से चढ़ चढ़ कर पीस पार्क पहुंच जाते थे। फिर वहां पर चेरी केरी खाते तो हमारा नाश्ता हो जाता था। हम ये नहीं सोचते थे कि ये कैसे होगा, हम खुशी में नाचते रहते थे। जब भी हम आबू आए तो आबू में एक भी गाड़ी नहीं थी और आबू तो जंगल था, इतने मकान इतनी दुकानें वगैरह नहीं थी। फिर हम पैदल उतरते थे mountabu से आबू रोड तक और फिर रात को आकर एक स्कूल का हॉल था, वहाँ सो जाते थे। फिर सुबह उठ कर के ऊपर mountabu चलते थे। उन दिनों आबू में कोई गाड़ी तो थी ही नहीं। पेठा वगैरह बड़ा होता है ना, हम माथे पर रख कर चढ़ते थे, परंतु खुशी में नाचते रहते थे। कभी ये नहीं सोचा कि ये तो मजदूरों का काम है, हम कैसे करेंगे। फिर हम पैदल ही चढ़ते आबू रोड से mountabu पांडव भवन तक।
बाबा कहता जो गिरेगा वो फेल होगा। फिर एक बार एक बहन गिर गई थी तो उसको जैसे बच्चे को कपड़े में उठाकर चलते हैं तो ऐसे चले। फिर मम्मा आती थी, जहाँ बस स्टैंड है वहाँ तक मम्मा आती थी, सबका गुलाबाशी से स्वागत करती थी। खुशी इतनी की बात मत पूछो, अभी तो आप लोग हो ही नहीं सकते हैं, अभी तो आप कहेंगे हमको ये नहीं मिलता है, ये नहीं मिलता है। उस समय बाबा साथ था ना, उसी खुशी में सब कुछ भूल जाते थे और उसी खुशी में हमारा सारा लौकिक परिवार जग में आ गया। खुशी में हम हमेशा रहे, भले कितना भी बेगरी पार्ट था। om shanti.